भारतीय राजनीति में चाचा भतीजे की सियासी लड़ाई कोई नई बात नहीं है। राज्य दर राज्य यही स्थिति है। अगर तीन प्रदेशों का उदाहरण मैं लेकर चलूं तो आपको बेहतर तरीके से ये कहानी समझा पाऊंगी कि कैसे भतीजा से मात खाते हैं हर प्रदेश में चाचा। पशुपति पे फिलहाल मैं फोकस करूंगी, लेकिन जरा पीछे ले जाकर आपको दो और घटनाक्रम बताऊंगी। यानी महाराष्ट्र में शरद पवार, जो कि महाराष्ट्र की राजनीति के चाणक्य माने जाते हैं, अजीत पवार से वो चित हो गए। शिवपाल भी राजनीति के माहिर खिलाड़ी माने जाते थे उत्तर प्रदेश की, लेकिन वहां भी वो अखिलेश के सामने चित हो गए। और pashupati paras हालिया दिनों में चिराग पासवान से चित होकर अकेले पड़ चुके हैं। स्थिति ये आ चुकी है कि आज उनके पास एक भी चेहरा नहीं बच रहा है। यानी जो उनके साथ सांसद, जिन्होंने पार्टी तोड़ने में भी मुख्य भूमिका निभाई और परिवार तोड़ने में भी, आज वो टिकट की चाह में, टिकट की लालसा में अलग होते जा रहे हैं। और ये स्थिति बन गई है कि जो चाचा अभी तक बीजेपी को आंखें दिखा रहे थे कि आप हमें सम्मान नहीं देंगे तो हम इस्तीफा दे देंगे, हम यहां चले जाएंगे, महागठबंधन से लड़ लेंगे, अब pashupati paras की यानी चाचा की ये स्थिति हो गई है कि महागठबंधन की तरफ से अभी तक भाव नहीं दिया गया है, नहीं कहा गया है कि आप आइए हम आपको टिकट दे देते हैं। कहां से? हाजीपुर से, क्योंकि सबको मालूम है कि हाजीपुर में चिराग पासवान ने जो बीते कुछ सालों में मेहनत की है उसका असर ये हुआ है कि उन्होंने अपने लिए युवा वोटर्स और जो उनकी जाति का जनाधार वोटर है दोनों तैयार कर लिया है। अगर महागठबंधन की तरफ से pashupati paras को कैंडिडेट उतारा भी जाता है तो बहुत कुछ फायदा और बहुत कुछ करिश्मा होने की वहां पे स्थिति नहीं है। अब एक एक करके मैं नाम बताने जा रही हूं कि वो कौन कौन से चेहरे हैं जिन्होंने pashupati paras को अकेले कर दिया है। प्रिंस, जो कि उनके दूसरे भतीजे हैं, एक और भतीजे, मतलब चिराग पासवान से तो उन्होंने पटकी खाई ही खाई, पटकनी खाई ही खाई, लेकिन जो प्रिंस राज हैं, जो कि उनके दूसरे भाई रामचंद्र पासवान के जो बेटे हैं, वो भी टिकट के लालसा में वो चाह रहे हैं कि चिराग पासवान उन्हें वैल्यू दे। हालांकि चिराग ने दो टूक कह दिया, किसी भी सूरत में मैं पार्टी के गद्दारों को नहीं बख्शने वाला हूं, मतलब अपनी पार्टी में वापस नहीं लेने वाला हूं। वीणा देवी, जिनके पति ने बड़ी भूमिका निभाई थी पार्टी तोड़ने में, उनको लेकर भी चिराग के मन में बहुत नाराजगी है। वीणा देवी हालांकि बहुत चक्कर काट रही हैं, दिल्ली के चिराग के घर पे भी आके मुलाकात करती हैं और पटना में भी जाके मुलाकात करती हैं, कोई असर नहीं होने जा रहा है। वीणा देवी को टिकट नहीं मिलने जा रहा है, ये कंफर्म मान के चलिए। इसके अलावा एक और चेहरा है महबूब अली कैसर। हालांकि इनको लेकर अभी थोड़ी सी संशय की स्थिति इसलिए है क्योंकि खगड़िया से कोई कैंडिडेट उस तरीके से अभी चिराग के पास है नहीं, तो हो सकता है कि शायद इन पर भरोसा किया जा सके, लेकिन ये भी गुंजाइश ना के बराबर है, वहां भी मतलब स्थिति वैसी नहीं है। यानी चाचा के पास ना महबूब अली कैसर, ना प्रिंस राज भतीजा, ना वीणा देवी, कोई बचा ही नहीं है, कोई ऐसा चेहरा नहीं है जो pashupati paras को आज की तारीख में कहे कि आप जिस राह चलिएगा हम आपके साथ हो लेंगे। यही इसीलिए कहा जाता है कि भारतीय राजनीति में ना स्थायी तौर पे दोस्ती होती है, ना स्थायी तौर पे दुश्मनी होती है, और ये इन नेताओं ने भांप लिया है। अब इस बीच एक और एंगल सामने आ रहा है, क्या हाजीपुर सीट को लेकर चिराग पासवान ने इस तरीके से प्लानिंग की है कि कोई भी पार्टी मौजूदा वक्त में pashupati paras को वैल्यू देने के लिए तैयार नहीं है, कोई उन पे उस तरीके से भरोसा करने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि सबके जहन में यह है कि जो अपने भतीजे का ना हुआ, जो अपने परिवार का ना हुआ, जो अपनी पार्टी बीजेपी जैसे मजबूत पार्टी का ना हुआ, वो किसका भरोसा जीत पाएगा। तो अवसरवादी राजनीति जो pashupati paras कर रहे हैं उसको लेकर फिलहाल वो अलग थलग बिहार की राजनीति में पड़ चुके हैं। आज की तारीख में उन्होंने अभी तक कोई अनाउंसमेंट नहीं किया था। जैसे ही NDA की तरफ से सीट शेयरिंग का फॉर्मूला तय हुआ, जैसे ही पब्लिकली सारी बातें सामने आई, उन्होंने तेवर दिखाया, कहा कि अब मैं फैसला लेने जा रहा हूं। फैसला लेने के बाद उन्होंने केंद्रीय मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। इस्तीफा देने के बाद ऐसी खबरें आने लगी कि हो सकता है कि महागठबंधन के उम्मीदवार हो जाए, उनके जो चेहरे हैं उनको एडजस्ट कर ले महागठबंधन, क्योंकि अभी भी उधर सीट शेयरिंग नहीं हुआ है। तो एक ही एडजस्टमेंट की रूपरेखा जो चल रही थी उधर, तो ऐसा माना जा रहा था। लेकिन आज की तारीख में मैं पूरे दावे के साथ आप दर्शकों के सामने कह रही हूं कि बिहार की राजनीति में सियासी चाचा को जो भतीजे ने पटकनी दी है उसका असर ये हुआ है कि कोई उनको फिलहाल टिकट देने को या अपने साथ लेकर चलने को तैयार नहीं है। हालांकि राजनीति में संभावनाएं बनी रहती है, आगे क्या कुछ होता है उस पर तो हम सबकी नजर है, लेकिन फिलहाल यही स्थिति है, चाचा अकेले हैं।